yogi cabinet में शामिल होने के बाद सुसभा चीफ omprakash rajbhar ने कार्यकर्ताओं से कहा था, जब भी थाने में जाओ तो सफेद नहीं पीला गमछा लगाकर जाना, इससे दरोगा जी को तुम्हारी शक्ल में omprakash rajbhar दिखेगा। हालांकि फर्रुखाबाद में ऐसा नहीं हुआ। जिले के नवाबगंज पुलिस थाने में पीला गमछा डालकर पहुंचे राजभर की पार्टी ने एक कार्यकर्ता की दरोगा ने हेकड़ी निकाल दी और गमछा मोबाइल फोन रखवा लिया। इस घटना से नाराज सुसभा कार्यकर्ताओं ने पुलिस थाने के बाहर विरोध प्रदर्शन किया है। सुसभा कार्यकर्ताओं ने नवाबगंज पुलिस थाना पहुंचकर पुलिसकर्मियों की कार्यशैली पर नाराजगी जताई है। कार्यकर्ताओं ने कहा कि अगर थाना प्रभारी और पुलिसकर्मियों की कार्यशैली में सुधार नहीं हुआ तो हम लोग उच्च अधिकारियों से बातचीत करेंगे और उनके खिलाफ कार्रवाई कराई जाएगी। इन कार्यकर्ताओं ने आरोप लगाया है कि उनके एक साथी के साथ पुलिसकर्मी ने थाने में बुलाकर अभद्र व्यवहार किया है। उन्होंने कार्यकर्ताओं का पीला गमछा और मोबाइल छीनने का भी आरोप लगाया है, जिसको लेकर सुसभा कार्यकर्ताओं थाने पर इकट्ठा हुए और थाना प्रभारी से कार्यशैली में सुधार की बात कही है। सुसभा के जिला अध्यक्ष संदेश कश्यप ने बताया, मेरे एक कार्यकर्ता को किसी बात को लेकर पुलिस थाने में बुलाया गया, जहां उनके साथ पुलिसकर्मियों और थाना प्रभारी ने अभद्र व्यवहार करते हुए हमारी पार्टी का गमछा और मोबाइल छीन लिया और हमारी पार्टी के बारे में भी गलत कहा। जब हम थाना अध्यक्ष से बात करने आए तो उनकी भाषा भी अभद्र व्यवहार की रही। आज हम लोग थाना प्रभारी से बात करने आए हैं, अगर थाना की कार्यशैली में सुधार नहीं आया तो हम लोग धरना प्रदर्शन करने को मजबूर होंगे। कैबिनेट मंत्री की शपथ लेने के बाद OP Rajbhar ने एक रैली को संबोधित करते हुए कहा था कि जब थाने में जाओगे तो पीला गमछा लगाकर जाना, दरोगा जी को ओम प्रकाश नजर आएंगे तुम्हारी शक्ल में। उन्होंने कहा, थाने पर जाओ तो सफेद गमछा मत लगाना, पीला गमछा लगा लो, बाजार में बीस पच्चीस रुपए का मिलेगा। इस गमछे को लगाकर जाओ थाने पर, जब थाने पर जाओगे तो तेरी शक्ल में omprakash rajbhar नजर आएगा। ये है पावर, और जाकर बता देना कि मंत्री जी भेजे हैं। और दरोगा जी में पावर तो है नहीं कि मंत्री जी से फोन करे कि भेजे हैं कि नहीं।